आज मैं बहुत ही बढ़िया अचार बनाऊँगी, कच्ची हल्दी और अदरक के। कच्ची हल्दी और अदरक के दोनों की तासीर गर्म होती है, इसलिए सर्दियों में इसका अचार बनता है और गर्मियों में भी खा सकते हैं। अगर इस तरीके से बनाएंगे तो ये सालों तक ख़राब नहीं होगा। बहुत ही टेस्टी अचार बनता है, एक बार आप ज़रूर ट्राई करें।
नमस्कार, वैष्णवी हेल्दी फूड में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे अपील कर रही हूँ, प्लीज़ यदि हमारी वीडियो आपको ज़रा से भी अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। प्लीज़ यदि चैनल पर पहली बार आए हों तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस करना ताकि नई नई रेसिपी के नोटिफिकेशंस आप सबको मिलते रहें। एक लाइक देना ना भूलें प्लीज़। तो शुरू करते हैं।
तो इस अचार को बनाने के लिए हम 200 ग्राम कच्ची हल्दी ले लिए हैं, 100 ग्राम अदरक और 20-25 लहसुन की कलियां, 20-25 हरी मिर्च जो पहले ही धोकर पानी को अच्छे तरीके से सुखा लिए हैं। लगभग 4-5 घंटे पहले ही मैं धोकर इसे सुखा ली हूँ। पानी बिल्कुल नहीं लगा रहना चाहिए। अगर जल्दी जल्दी में धोएं ना तो इसे एक आध घंटे के लिए धूप में रख सकते हैं। कच्चा पानी बिल्कुल सूख जाना चाहिए। और इस तरीके से हल्दी और अदरक दोनों को हम छील लेंगे, छिलका उतार लेंगे। ऐसे आप हल्का सा खरोचेंगे चाकू से तो छिल जाता है आसानी से। जब ये छिल जाए उसके बाद इसका टुकड़ा आप काट सकते हैं, थोड़ा छोटा बड़ा अपने हिसाब से, पर पतला काटें। पतला काटने से इसके अंदर मसाले बहुत जल्दी से चले जाते हैं, मिक्स हो जाता है। मैं दोनों काट ली और इसी में मिर्च और लहसुन भी डाल दी। अगर लहसुन की कलियां बड़ी हो ना तो थोड़ा छोटा कर लें काट के, और चाहें तो आप हरी मिर्च को भी काट सकते हैं इस तरीके से। मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। लहसुन और मिर्च जब गल जाते हैं मसाले के साथ बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मसाले भूनेंगे, चार चम्मच सौंफ, चार चम्मच जीरा, दो चम्मच मेथी दाना, इन्हें भून लेंगे। धीमी आंच पर भूनना है, जलने ना पाए मसाले, बस इस चीज़ का ध्यान दें। मसाले इस तरीके से भून के डालेंगे तो आपका अचार कभी भी ख़राब नहीं होगा, नमी ख़त्म हो जाती है। जब इस तरीके से भून जाए, चटकने का आवाज़ आने लगेगा ना, तो गैस ऑफ कर दें। उसके बाद इसमें चार चम्मच हम सरसों डाल लेंगे, गैस ऑफ करके। इसमें थोड़ा सा गर्म हो जाए, सरसों को भूनना नहीं है, सिर्फ गर्म करना है, इसकी नमी ख़त्म हो जाए, अगर थोड़ा बहुत नमी हो, ताकि अचार ख़राब ना हो। तो इन मसालों को ठंडा करके हम पीस लेंगे। इसमें हम 100 एम एल तेल डाल दिए हैं सरसों का। कोई भी अचार सरसों का तेल में बनाएं।
मसाला ठंडा हो गया, जब तक तेल गर्म हो रहा है इसे दरदरा पीस लेंगे। बहुत महीन नहीं करेंगे, हल्का दरदरा होना चाहिए। इस तरीके से एक बर्तन में निकाल लेंगे और तेल भी ऐसे गरम करें कि धुआं उठने लगे। फिर गैस ऑफ करके थोड़ा सा इसका टेम्परेचर लो होने देंगे, थोड़ा ठंडा हो जाए तब हम इसमें डाल लेंगे ये जो अदरक, हल्दी, लहसुन, हरी मिर्च काट कर रखे हैं और इसी में हम मसाले डाल लेंगे और तीन चम्मच नमक डाल दिए हैं, मिला देंगे। एकदम गरम तेल में नहीं डालना है, नहीं तो ये मसाले सूखे हैं ना और भुना हुआ भी है तो जल जाएगा तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। थोड़ा सा ठंडा होने दें, फिर मिला लेंगे। इस तरीके से आप अचार बनाएंगे ना तो कभी भी नहीं ख़राब होगा। बस अगर ज़्यादा समय के लिए रखें तो जिस बर्तन में रखें, जहाँ तक अचार हो वहाँ तक तेल भर दें तो ये कभी ख़राब नहीं होगा। इसमें नमी न जाने पाए, बस थोड़ा सा दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे, ठंडा हो जाए, क्योंकि गरम-गरम किसी कंटेनर में भर देंगे ना तो अचार ख़राब हो जाएगा, इसलिए इसे ठंडा करेंगे एक घंटा। जब ये ठंडा हो जाए तब किसी भी कंटेनर में इसे आप रख सकते हैं, सालों तक ख़राब नहीं होगा। पर इसमें आप वाइट विनेगर डाल देंगे, अभी मैं दिखा रही हूँ। कोई भी कांच के बर्तन हो, कोई भी साफ़ सुथरा बर्तन हो आपके पास, उसे गर्म पानी से धोकर धूप में सुखा लें अच्छे तरीके से, तब अचार रखेंगे ना तो ख़राब नहीं होगा आपका अचार। इसमें दो काम करेंगे तो कभी भी अचार ख़राब नहीं होगा, मैं बता रही हूँ। पहले इसे भर ले रही हूँ अच्छे तरीके से। पहली बात, इसमें वाइट विनेगर डाल देंगे। वाइट विनेगर डालने से अचार का सेल्फ लाइफ बढ़ जाती है, जल्दी गल जाता है खाने के लिए, ख़राब नहीं होता है अचार, टेस्ट बढ़ जाता है। दूसरा काम कि अगर अचार ज़्यादा समय तक रखना है, सालों तक, तो यहाँ तक तेल भर दें, जहाँ तक अचार हो वहाँ तक तेल को गर्म करके ठंडा करके भर देंगे, आपका अचार सालों तक चलेगा, ख़राब नहीं होगा।